बारिश का मौसम है, कुछ अच्छा चटपटा खाने की इच्छा है तो चलिए आज हम बनाएंगे moong dal की पकौड़ी, वो भी क्रिस्पी, टेस्टी और बिल्कुल हलवाई स्टाइल में। सिर्फ उसमें हम ऐड करेंगे एक चीज़ जिससे हमारी पकौड़ी बनेगी बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी। तो वो कैसे, वो आप देखेंगे मेरे इस वीडियो में। Welcome to cooking shooking with Priya. आज हम बनाएंगे moong dal की क्रिस्पी और टेस्टी पकौड़ी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पकौड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है वन कप छिलके वाली मूंग की दाल और हमने लिया है आधा कप चंवले का मोगर, यानी कि बिना छिलके वाली दाल। एक घंटा हमने यहाँ पर मूंग की दाल को पानी में भिगो दिया था अच्छे से धो के, और आप देख सकते हैं इसके छिलके उतरने लग गए हैं। तो ये छिलके जो है हमें उतारने हैं, लेकिन ज़्यादा हमें इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़े से ही हम इसको उतार देंगे, सारे छिलके हम नहीं उतारेंगे। जिस तरह वीडियो में देख रहे हैं ना, बस बिल्कुल इसी तरह इसको एक बार हल्के से इसको मैश करना है और फिर जो पानी आएगा, पानी के साथ जो छिलके आएंगे ना, बस वही हमें निकालने हैं। कुछ छिलके हम इसके अंदर ही रहने देंगे क्योंकि छिलके से जो है हमारी पकौड़ी बहुत ही कुरकुरी और क्रिस्पी बनेगी। तो जो ऊपर ऊपर के जो ये दिख रहे हैं उनको तो हम हटा लेते हैं, बाकी के हम इसी में ही रहने देंगे। और दाल भिगोने से दाल जो है फूल के भी दुगुनी हो जाती है। जिस तरह आप देख रहे हैं वीडियो में, दाल भी जो है हमारी कितनी डबल हो गई है। तो अब हम चंवले के मोगर को भी धो लेते हैं। चंवले का मोगर को भी हमने यहाँ पर आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। इसके तो छिलके उतारने ही नहीं है क्योंकि इसके छिलके उतरे हुए ही हैं। तो बस एक दो बार इसको साफ़ पानी से हम इसको वॉश कर लेंगे। अब दोनों दाल को हमें पीसना है। तो मैंने लिया है मिक्सी का जार और इसमें हम पहले बिना छिलके वाली दाल को पीस लेते हैं। ज़्यादा हमें इसको बारीक नहीं पीसना है, हमें इसको थोड़ा कम ही पीसना है, यानी कि हम इसको दरदरा ही पीसेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा अदरक भी डाल देंगे। अदरक डालने से क्या होगा, पकौड़ी का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसमें हम अदरक डाल देते हैं और थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ज़्यादा हमें बैटर को पतला नहीं करना है, तो ज़रूरत के हिसाब से ही हम यहाँ पर पानी ऐड करेंगे और इसको एक बार पीस लेते हैं इस तरह। तो दोनों दाल को मैंने यहाँ पर पीस कर मिक्स कर लिया है। अब मैंने इसमें ऐड किया है नमक। तो वन टीस्पून हम यहाँ पर नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार भी आप डाल सकते हैं। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर डाला है टू टीस्पून चाट मसाला और टू टीस्पून ही हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि पकौड़ी यदि चटपटी नहीं हो तो खाने की इच्छा नहीं होती है। चटपटी पकौड़ी ही खाने में टेस्टी लगती है। तो हम इसमें लाल मिर्च पाउडर थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, आप चाहे तो इसको कम भी कर सकते हैं। अब पकौड़ी का स्वाद बढ़ाने के लिए हम इसमें डालेंगे सूखा धनिया, जिसको मैंने ज़्यादा नहीं पीसा है, हल्का ही पीसा है, दरदरा ही हमें इसमें डालना है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसमें डालेंगे हम हींग, तो थोड़ी सी हम इसमें हींग भी ऐड कर देते हैं। साथ ही साथ इसमें जाएगी हरी सौंफ। हरी सौंफ के हमें ज़्यादा नहीं पीसना है, उसको भी मैंने यहाँ पर हल्का पीस के ही रखा है।
पकौड़े में सभी मसाले बराबर मात्रा में हो तभी पकौड़े खाने में टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर हम डालेंगे हल्दी पाउडर। तो वन टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। और अब और अच्छा और तीखा स्वाद लाने के लिए हमें इसमें डालनी है हरी मिर्च। तो दो हरी मिर्च को मैंने यहाँ पर बारीक कट कर लिया है। तो दो हरी मिर्च हम इसमें डाल देंगे, आप चाहे तो एक भी कर सकते हैं। साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, जिसको मैंने बारीक कट करके अच्छे से धोकर वॉश कर लिया है। तो सभी को एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। वैसे तो हमें पकौड़े में पानी ऐड नहीं करना है, लेकिन आपको लगे कि बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। सभी को अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और चलिए अब हम इसके निकालते हैं चटपटे पकौड़े। तो गैस पे मैंने रख दिया है पैन और ऐड कर दिया है तेल। तेल को अच्छा गर्म होने देंगे। तेल को हमें ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है, मीडियम ही गर्म करना है। तो गैस की फ्लेम को यहाँ पर हम कर देते हैं कम और हम डालेंगे पकौड़े। तो मैं यहाँ पर स्पून की मदद से डाल रही हूँ और हाथ की मदद से भी डालना बताऊँगी। इस तरह आप देखिए स्पून से भी डाल सकते हैं, बड़ी आसानी से हाथ गंदे नहीं होते हैं। और साथ ही साथ यदि आप चाहें तो हाथ की मदद से भी डाल दीजिए। जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरह भी आप इसमें पकौड़े डाल सकते हैं। आपको जो तरीका पसंद आए आप उस तरीके से इसमें पकौड़े ऐड कर दीजिए। पैन में जितने आएंगे उतने हम पकौड़े इसमें डाल देंगे। और डालने के बाद गैस की फ्लेम को हम पाँच मिनट के लिए फुल कर देंगे। पाँच मिनट बाद हम इसको कम कर देंगे और एक बार हम इसको पलट भी देंगे। इस तरह हमें दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इनको फ्राई करना है। जब हम पकौड़े को पलट देंगे तो हमें इनको कम फ्लेम पे भी फ्राई करना है ताकि जो है अच्छी तरह से ये अंदर से भी अच्छे से सिक जाएं। इस तरह हमें पकौड़े को फ्राई करना है। तो लीजिए हमारे टेस्टी कुरकुरे और करारे पकौड़े बनकर तैयार हो गए हैं। इन्हें हम निकाल लेंगे। इसी तरह हम बाकी बचे पकौड़े को भी फ्राई कर लेंगे। तो पकौड़े तो हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। बिल्कुल ऑयल फ्री पकौड़े हमारे बने हैं, बिल्कुल भी इनमें ऑयल नहीं है। साथ ही साथ हमें इसमें ऐड करना है चाट मसाला। जैसे ही हम पकौड़े को फ्राई करके निकालेंगे उसी समय तुरंत हमें चाट मसाला इसमें अच्छे से लगा देना है, जिससे पकौड़े का टेस्ट और भी कई गुना बढ़ जाएगा। तो इस तरह हम पकौड़े को सर्व करेंगे। पकौड़े को आप हरी चटनी, इमली की खट्टी मीठी चटनी या फिर टोमेटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे क्रिस्पी पकौड़े बने हैं और बिल्कुल भी देखिए मेरे हाथ पे बिल्कुल भी जो है ऑयल नहीं आ रहा है। इस तरह आप पकौड़े बनाइए। जिस तरीके से आज मैंने वीडियो में पकौड़े बनाने बताए हैं उसी रेसिपी के साथ यदि आप बनाएंगे तो आपके पकौड़े भी बहुत अच्छे क्रिस्पी टेस्टी बनने के साथ साथ ऑयल फ्री पकौड़े आपके बनेंगे।
जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि हम पकोड़े में मिक्स करेंगे एक ख़ास चीज़, तो वो ख़ास चीज़ है हमारी चौले की दाल, जो बिना छिलके वाली दाल हमने डाली थी, उससे जो है हमारे पकोड़े बहुत ही सॉफ्ट, करारे, क्रंची और बहुत ही टेस्टी पकोड़े हमारे बनते हैं। जिस रेशो के साथ मैंने आपको पकोड़े बनाना बताया है उसी रेशो के साथ यदि आप बनाएंगे और बिल्कुल जो है मैंने बताया उसी तरीके से यदि आप बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस पकोड़े आपके भी बनेंगे। उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच सकें। साथ ही साथ मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना न भूलें। Thank you for watching my video. आपका दिन शुभ रहे।